नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रंजीत कुमार और हम लेकर आए हैं Indian defence के पांच सबसे बड़ी और लेटेस्ट अपडेट। तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर दें, चैनल को subscribe नहीं किया तो जरूर कर दें। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं आज की पहली अपडेट के साथ। L&T के सीईओ जेडी पाटिल ने एक इंटरव्यू में बताया कि उनकी कंपनी ने इंडियन आर्मी के Light Tank प्रोग्राम के लिए अपने K9 Vajra howitzer system का chassis का एक वर्जन ऑफर किया था। K9 Vajra एक proven 155 mm self propel howitzer है जो इंडियन आर्मी में पहले से यूज हो रही है, लेकिन आर्मी को एक ऐसा Light Tank की जरूरत थी जो ज़्यादा लाइट वेट हो और हाई एल्टीट्यूड एरिया में एफिशिएंटली काम कर सके। K9 Vajra chassis पर बनाया गया Light Tank लगभग 30 से ज़्यादा टन का होता, जो हाई एल्टीट्यूड एरिया और हिमालय टेरन के लिए सुटेबल नहीं था। उसका वेट ज़्यादा होने की वजह से मोबिलिटी और डिप्लॉयमेंट में दिक्कत होती। आर्मी की डिमांड थी कि टैंक लाइट वेट हो, तकरीबन 25 टन का, जिसे आसानी से टफ टेरन में डिप्लॉय किया जा सके। इसी वजह से L&T ने डीआरडीओ के साथ मिलकर एक नई chassis बनाई जो खास तौर पर जोरावर Light Tank के लिए डिजाइन की गई है। ये टैंक काफ़ी हल्का है, इसलिए इसे उन जगहों पर आसानी से डिप्लॉय किया जा सकता है जहां रास्ते मुश्किल और ऑपरेशन करना चैलेंजिंग होता है। इसका डिजाइन हाई एल्टीट्यूड एरिया जैसे हिमालय के रफ टेरेन के लिए बनाया गया है, जहां मोबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी की बड़ी समस्या होती है। जोरावर का लाइट वेट और एडवांस डिजाइन इंडियन आर्मी के ऑपरेशन के लिए गेम चेंजर बन सकती है। ये टैंक सिर्फ एक इक्विपमेंट नहीं है, बल्कि भारत के डिफेंस मैन्युफैक्चरिंग और इनोवेशन कैपेबिलिटी का एक शानदार एग्जाम्पल है। हाई एल्टीट्यूड आर्मर्ड ऑपरेशन में जोरावर एक इंपॉर्टेंट रोल निभा सकता है, जो हमें अपनी बॉर्डर सिक्योरिटी और ऑपरेशनल रेडीनेस में एज देगा। BrahMos मिसाइल जो 2001 में पहली बार PJ-10 के नाम से उड़ा था, अब इंडिया के मिसाइल आर्सेनल का एक इंपॉर्टेंट हिस्सा बन गया है। BrahMos एरोस्पेस के मुताबिक अब तक इस मिसाइल ने 110 सक्सेसफुल ट्रायल्स किए हैं, जो शोर बेस्ड एयर लॉन्च और शिप लॉन्च वेरिएंट पर किए गए हैं। 23 इयर्स के दौरान BrahMos ने अपनी रेंज को 290 किलोमीटर से 450 किलोमीटर तक एक्सटेंड किया है और अब 800 किलोमीटर तक की रेंज अचीव करने की प्लानिंग चल रही है। BrahMos का पहला टेस्ट एक स्ट्रॉन्ग मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम का बिगिनिंग था, जिसमें मिसाइल की कैपेबिलिटी को बढ़ाते हुए सिक्योरिटी नीड्स को ध्यान में रखा गया। ये मिसाइल अब तक अपनी वर्सेटिलिटी और रिलायबिलिटी को प्रूव कर चुका है और 110 टेस्ट के बाद ये अब ऑपरेशनली रेडी है। जब इसकी रेंज 290 किलोमीटर तक लिमिटेड थी तो एक्सपोर्ट कंट्रोल एग्रीमेंट की वजह से था, लेकिन जब इंडिया ने 2016 में missile technology control regime join किया तो BrahMos की रेंज को 450 किलोमीटर तक एक्सटेंड कर दिया गया और अब 800 किलोमीटर तक जाने की प्लानिंग है। BrahMos एक यूनिक मिसाइल है जो लैंड, एयर और सी से लॉन्च हो सकता है। हर वेरिएंट का अपना स्ट्रेटेजिक पर्पस है। Ship launch variant Indian navy के वॉरशिप पर इंस्टॉल होता है, जो मैरीटाइम वॉरफेयर में काफी इफेक्टिव है। शोर बेस्ड वेरिएंट कोस्टल डिफेंस और इनलैंड स्ट्रेटेजिक टारगेट को हिट करने के लिए यूज होता है। और एयर लॉन्च वेरिएंट जो सुखोई 30 मार्क आई पर इंस्टॉल है, जो हाई एल्टीट्यूड से लॉन्च होता है और इनेमी टेरिटरी में डीप strike करने की कैपेसिटी देता है। BrahMos की स्पीड और लो एल्टीट्यूड ट्रेजेक्टरी की वजह से ये एयर डिफेंस सिस्टम को अवॉइड कर सकता है। इसके 800 किलोमीटर रेंज अपग्रेड के बाद ये और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इंडियन आर्मी अपनी आर्टिलरी कैपेबिलिटी को और मजबूत करने के लिए 100 और K nine Vajra self propel howitzer gun खरीदने का प्लान बना रही है। सोर्स के अकॉर्डिंग इस प्रोक्योरमेंट प्रपोजल को CCS के सामने जल्दी ही पेश किया जा सकता है। अगर CCS से अप्रूवल मिलता है तो L&T को K9 Vajra का ऑर्डर मिलेगा। K9 Vajra काफ़ी इफेक्टिव साबित हो चुका है, खास करके इंडियन आर्मी की फायर पावर को एलएससी और एलओसी के एरिया में बढ़ाने के लिए है। ये 50 ton tracked self propel howitzer system है जो 155 mm 52 कैलिबर गन से इक्विप्ड है और सेल को 50 किलोमीटर तक फायर कर सकता है। अगर ये एडिशनल सिस्टम इंडक्ट किए जाते हैं तो इंडियन आर्मी की लॉन्ग रेंज आर्टिलरी कैपेबिलिटी को और मजबूती मिलेगी, जो बैटल फील्ड पे डोमिनेंस और पोटेंशियल एडवर्सरीज को डेटर करने में हेल्प करेगी। L&T ने K9 Vajra के पार्ट्स को इंडिया में बनाने में काफी काम किया है ताकि इंडिया फॉरेन डिफेंस इक्विपमेंट पे कम डिपेंड हो। यह स्टेप गवर्नमेंट के आत्मनिर्भर भारत इनिशिएटिव को सपोर्ट करता है, जो कि इंडिया को अपनी डिफेंस इक्विपमेंट को खुद डेवलप करने की तरफ ले जाता है। इंडियन आर्मी का ये डिसीजन अपनी डिफेंस कैपेबिलिटी को मॉडर्नाइज करने का एक इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, जिसे न सिर्फ हमारी सिक्योरिटी को इन्हेंस किया जा रहा है बल्कि हम अपने डिफेंस सेक्टर को भी और स्ट्रॉन्ग बना रहे हैं। ये procurement plan Indian defence sector के लिए एक बड़ा बूस्ट है, जो न सिर्फ ऑपरेशनल इफिशिएंसी को इन्हेंस करेगा बल्कि L&T को मैन्युफैक्चरिंग और टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी में और बेहतर बनाएगा। इससे इंडिया की डिफेंस प्रिपेयर्डनेस को ग्लोबल लेवल पर एक नया मोमेंटम मिलेगा। इंडियन एयरफोर्स अपने Mirage 2000 फ्लीट की ऑपरेशनल लाइफ को बढ़ाने के लिए उसे एडवांस वेपन से अपग्रेड करने की प्लानिंग कर रही है। राफेल जेट पे यूज होने वाले SCALP EG long range cruise missile और Hammer precision guided smart bomb को Mirage 2000 में इंटीग्रेट करने की तैयारी हो रही है। ये मॉडर्नाइजेशन प्रोग्राम Mirage 2000 को अगले 10 साल तक फ्रंटलाइन फाइटर बनाए रखेगा, जब तक तेजस MK2 उसे रिप्लेस करने के लिए रेडी नहीं होता। Mirage 2000 पहले ही Israeli Spice 2000 smart bomb use करता है, जो काफी इफेक्टिव है, लेकिन SCALP इजी और हैमर बॉम्ब के इंटीग्रेशन से इसकी फायर पावर और भी एडवांस हो जाएगी। राफेल जेट में ये सिस्टम काफी सक्सेसफुल रहे हैं, इसी वजह से Mirage 2000 और तेजस MK1 में भी इसे इंक्लूड करने का एक स्ट्रेटेजिक एडवांटेज होगा। SCALP इजी मिसाइल का इंटीग्रेशन थोड़ा कॉम्प्लेक्स होगा क्योंकि ये सोफिस्टिकेटेड टारगेटिंग और गाइडेंस सिस्टम डिमांड करता है, इसलिए इंडियन एयरफोर्स को डेसॉल्ट की टेक्निकल हेल्प चाहिए होगी ताकि कुछ सिस्टम मॉडिफिकेशन की जा सके। लेकिन हैमर बॉम्ब का इंटीग्रेशन कंपैरेटिवली इजी है क्योंकि इसे एवियोनिक्स या सेंसर में ज्यादा चेंज की जरूरत नहीं होती है। इंडियन एयरफोर्स का प्लान है कि जब Mirage 2000 रिटायर होगा तो उनके left over SCALP EG missile और हैमर बॉम्ब को राफेल और तेजस MK2 में यूज किया जाएगा। इसी के साथ राफेल को made in India Astra MK1 air to air missile और स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन भी मिलेगा, लेकिन ये अपग्रेड सिर्फ राफेल के लिए है, Mirage 2000 के लिए नहीं। ये सारी चीजें दिखाता है कि इंडियन एयरफोर्स हर एयरक्राफ्ट के मिशन स्पेसिफिकेशन कस्टमाइजेशन पर फोकस कर रही है।
इंडियन एयरफोर्स अपने सुखोई 30 मार्क आई जेट को और एडवांस बनाने के लिए सुपर सुखोई अपग्रेड प्रोग्राम पर काम कर रही है, जिसमें MUM-T जैसे नेक्स्ट जनरेशन फीचर इंटीग्रेट करेगा। Sukhoi 30 मार्क आई ऑलरेडी एक मल्टी रोल जेट है, लेकिन इस अपग्रेड के बाद ये एडवांस टेक्नोलॉजी और मॉडर्न वॉरफेयर के लिए और भी इफेक्टिव हो जाएगा। डिफेंस एनालिस्ट रानेश राजन ने कहा कि सुखोई 30 मार्क आई यूएवी के साथ कॉम्प्लेक्स मिशन हैंडल करने के लिए एक आइडियल प्लेटफॉर्म बनेगा। सुपर सुखोई अपग्रेड के तहत इस जेट के रडार, एवियोनिक्स और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सिस्टम को मॉडर्नाइज किया जाएगा। सुखोई 30 मार्क आई का 12 टन पेलोड कैपेसिटी और 1500 किलोमीटर से ज्यादा कॉम्बैट रेडियस इसे यूएवी के लिए एक मदरशिप की तरह एक्ट करने की कैपेबिलिटी देता है। इससे ये रिकोनेसेंस, strike मिशन और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर जैसे टास्क इफिशिएंटली कर सकता है। MUM-T एक मॉडर्न कॉन्सेप्ट है जिसमें मैंडेड एयरक्राफ्ट और यूएवी टीम बनाकर मिशन कंप्लीट करते हैं। Sukhoi 30 मार्क आई यूएवी को कमांड करते हुए कॉम्प्लेक्स बैटलफील्ड सिनेरियो में इफेक्टिव होगा, जो पायलट के रिस्क को कम करेगा और ऑपरेशनल फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ाएगा। डीआरडीओ के घातक और एचएएल के कैट्स वॉरियर प्रोजेक्ट भी इसी विजन के साथ अलाइन होते हैं, जिससे इंडियन एयरफोर्स की अनमैन्ड कैपेबिलिटी फ्यूचर प्रूफ होगी। यह अपग्रेड कॉस्ट इफेक्टिव है क्योंकि नए जेट खरीदने की जगह मौजूदा फ्लीट को मॉडर्नाइज किया जा रहा है। यह सिर्फ एक इंक्रीमेंटल अपग्रेड नहीं है, बल्कि एक मेजर लीप है जो इंडियन एयरफोर्स के फ्यूचर वॉरफेयर के लिए रेडी करेगा। रानेश राजन का कहना है कि सुखोई 30 मार्क आई का वर्सेटिलिटी और सुपर सुखोई प्रोग्राम इस प्लेटफॉर्म को एक गेम चेंजर बनाएगा। ये एक फॉरवर्ड थिंकिंग अप्रोच है जो इंडियन एयरफोर्स को नेक्स्ट जनरेशन एयर कॉम्बैट के लिए प्रिपेयर करेगा। इंडिया के मिलिट्री मॉडर्नाइजेशन पर अपडेट्स के लिए बने रहिए। बाकी लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें।